लोकसभा चुनाव 2024 से ठीक पहले ED को लेकर अब तक का सबसे बड़ा खुलासा किया गया है। और ये खुलासा कहीं और नहीं, बल्कि हाई कोर्ट में हुआ है। शख्स ने अपने बयान में बताया है कि ED ने उससे कबूलनामा करवाने के लिए उसको डराया, परिवार को धमकी दी और मारपीट की। सिर्फ़ इतना ही नहीं, उसको इतने थप्पड़ मारे गए, इतने थप्पड़ मारे गए कि शख्स के दोनों कान के पर्दे ही फट गए। ये बयान सुनने के बाद तो जज साहब की भी आँखें खुली की खुली रह गईं। अभी तक तो ED को लेकर कहा जाता था कि ED डराती है, धमकाती है, ED विपक्ष को फंसाती है, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि अब तो हद ही हो गई। तो क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी ED को लेकर भविष्यवाणी की थी कि जिस विपक्ष को चुनाव के नतीजे एकजुट नहीं कर पाए, उसे ED ने एकजुट कर दिया है? फ़िलहाल आपको बता दें कि जब से ये खुलासा हुआ है तब से बवाल मच गया है। आम आदमी पार्टी संजय सिंह ने सामने आकर खुद पीसी करके बीजेपी को कटघरे में खड़ा कर दिया है। काफी कुछ कहा है आम आदमी पार्टी सांसद संजय सिंह ने, दस्तावेज भी पेश किए हैं, उनका बयान आपको सुनाएँगे, लेकिन पहले आम आदमी पार्टी का आपको ट्वीट दिखाते हैं। देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि बड़ा खुलासा, ED मारपीट कर धमकी देती है, तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी, चंदन रेड्डी को इतना मारा कि कान की पर्दे फट गए, उसने उच्च न्यायालय में याचिका दी, ED धमकी देती है कि जैसा कहते हैं वैसा लिख, वरना तेरे परिवार का बुरा अंजाम होगा। तो चंदन रेड्डी ने हाईकोर्ट में जाकर याचिका दाखिल की। उसका कहना है कि ED ने उसे इतना मारा है कि उसके कान के पर्दे फट गए, उसकी बेटी को भी धमकी दी गई और उसे डराया गया, धमकाया गया, जबरदस्ती बयान लिखवाया गया। इस पूरे मसले को लेकर आम आदमी पार्टी संजय सिंह ने क्या खुलासा किया है, कैसे दस्तावेज पेश किए हैं, उनका बयान सुनिए।
एक व्यक्ति को कहा गया, तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी हम देखेंगे। बेटी को धमकी, पत्नी को धमकी, बूढ़े मां बाप को धमकी, मारना पीटना प्रताड़ित करना और उसके बाद जबरन बयान लेना।
तो अगर ऐसे ED काम कर रही है, एक शख्स को डरा रही है, उसकी पत्नी को डरा रही है, बेटी को धमकी दे रही है, बूढ़े माँ-बाप को धमकी दे रही है, मार रही है, पीट रही है, तो आप समझ जाइए कि अगर केंद्रीय एजेंसियाँ ऐसे काम कर रही हैं तो विपक्ष तो छोड़िए, लोकतंत्र तो छोड़िए, देश का सत्यानाश होना तय है।
एक तरफ जहाँ केंद्रीय एजेंसियों पर लगातार आरोप लग रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि आम आदमी पार्टी संजय सिंह ने कितना सनसनीखेज खुलासा किया है। जहाँ एक तरफ चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वहीं ईडी पर अब तक का ये सबसे बड़ा खुलासा किया गया है। कर्नाटक में भी रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा कि अब ईडी सीबीआई एक्टिव हो गई है। अगर ईडी सीबीआई एक्टिव हो गई है और ये ईडी सीबीआई इस तरीके से काम करती है तो समझ जाइए कि कर्नाटक में क्या होने वाला है। फिलहाल आपको बता दें कि चंदन रेड्डी नाम का एक शख्स है जिस पर कुछ आरोप लगे तो ईडी उसे पूछताछ के लिए ले गई। पूछताछ के बाद चंदन रेड्डी जब बाहर आए तो उन्होंने हाईकोर्ट में आकर याचिका लगाई है। चंदन रेड्डी का कहना है कि उन्हें मारा गया है, मारपीट की गई है, उनके कान के दोनों पर्दे फाड़ दिए गए हैं, जबरदस्ती कबूलनामा करवाया गया है। संजय रेड्डी के, चंदन रेड्डी के इस खुलासे के बाद से बवाल मच गया है। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी संजय सिंह ने इसको लेकर बाकायदा दस्तावेज भी पेश किए हैं। क्या कहना है संजय सिंह का, उनका आगे का बयान सुनिए, फिर आपको बताते हैं कि सिर्फ चंदन रेड्डी नहीं बल्कि किस तरीके से ईडी ने किस किस को टारगेट किया है और क्या कुछ हुआ है और हाईकोर्ट की हियरिंग में कैसे जज साहब ये सुनकर सन्न रह गए।
ये चंदन रेड्डी हाई कोर्ट में पिटीशन करते हैं, माननीय उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल करके ये बताते हैं कि ईडी ने इनको मारा, इनको पीटा, इनके परिवार को धमकी दी और कहा जैसा हम कहते हैं वैसा लिख, वरना तेरे परिवार का वो अंजाम करेंगे तो कहीं मुँह दिखाने लायक नहीं रहेगा। ये सारी बातें इसने लिखी और इतना ही नहीं, इस चंदन रेड्डी को इतना पीटा गया, इतना मारा गया, इतना मारा गया कि इसके दोनों कान के पर्दे फट गए।
तो ये है आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह, जिन्होंने कहा था कि आज 12 तारीख को 12 बजे बड़े खुलासे होंगे। तो कितना बड़ा खुलासा किया गया है। उन्होंने बाकायदा हाईकोर्ट में जो हियरिंग हुई है उन दस्तावेजों को भी पेश किया है। उनका कहना है कि लगातार ईडी डरा रही है, धमका रही है और इसी तरीके से मारपीट करके लोगों को फंसा रही है। तो यहाँ पर सवाल इस बात का भी उठता है कि चंदन रेड्डी को लेकर, चंदन रेड्डी को लेकर जिस तरीके के दावे किए जा रहे हैं, चंदन रेड्डी ने खुद तो अपने कान के पर्दे फाड़ नहीं लिए होंगे। तो यहाँ पर पूरी दाल काली है या फिर कि दाल में कुछ काला है, ये समझने वाली बात है। फिलहाल क्या खबर है, खबर भी देखिएगा। खबर देखिए टीवी नाइन भारतवर्ष की, इसमें लिखा हुआ है कि ईडी हिटलर की तरह बना रही गैस चैम्बर, गन पॉइंट पर कबूल करवा रही गुनाह संजय सिंह। तो गैस चैम्बर बना रखा है गन लगाकर, लोगों के माथे पर बंदूक रख के बयान को कबूल करवाया जा रहा है। इसमें लिखा है खबर में कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ED पर आरोप लगाते हुए कहा है कि आज पूरे देश आता हूं कि ED कैसे एनफोर्सिंग डिक्टेटर बन गई है। उन्होंने कहा कि आज मैं इसका खुलासा करूंगा। सिंह ने कहा कि ED लोगों को प्रताड़ित करती है। एक को कहा गया कि तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी देखेंगे, लोगों के माँ-बाप को धमकाया जाता है। उन्होंने कहा कि ये बात हम नहीं कोर्ट में कही गई है। चंदन रेड्डी ने हाई कोर्ट में पिटीशन लगाई कि ED ने उन्हें मारा, वो भी ऐसा मारा कि उनके कान के पर्दे फट गए। थर्ड डिग्री के सहारे जबरन बयान लिया गया है। इसी के साथ संजय सिंह ने कई और नाम भी बताए हैं। संजय सिंह का कहना है कि चंदन रेड्डी की मेडिकल रिपोर्ट कहती है कि पिटाई के कारण उसके कान के पर्दे फट गए हैं। उन्होंने कहा कि ED से प्रताड़ित दूसरा व्यक्ति है अरुण पिल्लई, ED ने उसकी बेटी और पत्नी को धमकाया। तीसरा व्यक्ति है समीर महेंद्रू, इसकी पत्नी को डराकर धमकाकर झूठा बयान लिखा गया। वहीं समीर महेंद्रू ने बात कर ये बात कोर्ट में लिख कर दी है कि चौथा नाम भूषण बेलगामी है, भूषण को ED ने धमकाकर झूठा बयान लिया है। इतना ही नहीं, मना स्वामी पर भूने से भी ED ने जबरन झूठ बुलवाया है। तो ये कितने सारे नाम हैं जिनको लेकर आम आदमी पार्टी संजय सिंह ने बड़े खुलासे किए हैं। जहां एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं ED सीबीआई से कि तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, हिचकिचाने की जरूरत नहीं है, आगे बढ़ो, कार्रवाई करो, तो क्या इस तरह की कार्रवाई का समर्थन किया जा रहा है? आखिर ED किससे डर के इस तरह की कार्रवाई कर रही है? क्योंकि केंद्रीय एजेंसियां अगर इस तरीके से कार्रवाई कर रही हैं तो विपक्ष तो छोड़िए, देश भी खतरे में आ जाएगा। फिलहाल इस सनसनीखेज खुलासे पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब पर दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।